Hello everyone, this is Zahid Malik और आज हम पढ़ने जा रहे हैं topic bisectors of the angle between lines a x square plus two h x y plus b y square equal to zero. तो बच्चों इससे रिलेटेड हमारी theorem है, theorem नंबर थ्री। स्टेटमेंट है the joint equation of straight lines bisecting the angles between lines ax square plus 2hxy plus by square equal to 0 is x square minus y square upon a minus b equal to xy upon h। तो बच्चों ये हमारी homogeneous equation है और बच्चों हमें पता है कि जो homogeneous equation हमारी होती है वो एक JOINT EQUATION होती है। और बच्चों JOINT EQUATION का मतलब ये है कि वो लाइन जो ये homogeneous equation की लाइन है ये टू लाइन की इक्वेशन से मिलके बनी है। और बच्चों हमने वही पढ़ना है कि उन दोनों लाइंस के बिटवीन जो एंगल बन रहा है उसका जो बाइसेक्टिंग है वो इसके इक्वल होगा। तो बच्चों सबसे पहले हम यहाँ पर इससे रिलेटेड इसका डायग्राम बनाते हैं। तो बच्चों देखें, तो बच्चों ये हमारी एक्स एक्सिस और ये है हमारी वाई एक्सिस। ये बच्चों हमारा origin ओ है। अब बच्चों यहाँ पर हम इस homogeneous equation की टू लाइंस जो होती हैं वो यहाँ पर हम बना लेते हैं। तो बच्चों ये हमारी लाइन है पहली और बच्चों ये हमारी लाइन है दूसरी। ओके, अब बच्चों इस लाइन को मैं नाम दे लेता हूं, इस ये जो हमारी फर्स्ट लाइन है इसको मैं नाम, नाम देता हूं ओ पी और बच्चों जो हमारी सेकंड लाइन है इसको मैं नाम देता हूं ओ क्यू। अब बच्चों यहां पर जो बात करी गई है कि बाइसेक्टर ऑफ द एंगल, मतलब कि इन दोनों लाइंस के बिटवीन जो एंगल बन रहा है उसका बाइसेक्टर इसके इक्वल होगा। तो बच्चों इसको हम बाइसेक्ट करते हैं। तो बच्चों बाइसेक्ट का मतलब हमारे पास ये है कि इन दोनों लाइंस के बिटवीन जो एंगल बन रहा है, ये जो बाइसेक्टर है जिसको मैंने डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट किया है, इसको बच्चों मैं आर का नाम दे देता हूं, ओ आर। तो बच्चों ये इसके बिटवीन जो एंगल है उसको दो इक्वल भागों में बांट रहा है। ओके, तो बच्चों यहां पर दो बाइसेक्टर होंगे, एक होगा ओ आर बाइसेक्टर और बच्चों दूसरा होगा O S bisector. तो बच्चों जो ओ आर बाइसेक्टर है हमारा, ये इंटरनल बाइसेक्टर है और बच्चों ओ एस बाइसेक्टर हमारा एक्सटर्नल बाइसेक्टर है। या फिर बच्चों हम ये कह सकते हैं कि ओ आर की जो परछाई है वो ओ एस है, ठीक है ना। किसी चीज को अगर हम दो हिस्सों से काट रहे हैं, दो हिस्सों में बांट रहे हैं, तो बच्चों उसके जो इंटरनल जो बाइसेक्टर है, इंटरनल से जो कट रहा है उसको हम ओ आर मान लेते हैं, और बच्चों उससे, उसी की जो परछाई है वो ओ एस है, वो एक्सटर्नल बाइसेक्टर हो जाएगी। अगर बच्चों ये O R internal bisector X axis के साथ थीटा एंगल बनाएगा, थीटा, तो बच्चों ओ एस भी एक्स एक्सिस के साथ थीटा एंगल बनाएगा। ठीक है, मैं फिर दोबारा रिपीट कर रहा हूं, अगर O R bisector X axis के साथ थीटा एंगल मेक करेगा, बनाएगा, तो बच्चों सिमिलर ओ एस भी एक्स एक्सिस के साथ थीटा एंगल बनाएगा, क्योंकि बच्चों ओ आर और ओ एस एक ही चीज है, बाइसेक्टर है, लेकिन ओ एस ओ आर की परछाई है। तो बच्चों आपने इस डायग्राम को थ्री डायमेंशनल में इमेजिन करना है। ओके, तो बच्चों ये हमारा प्लेन है, यहाँ पर मैं थ्री डी इमेज नहीं बना सकता, तो आपने इसको इमेजिन करना है कि ओ आर है, इसकी परछाई ओ एस है और दोनों का एंगल क्या है, थीटा है। अब बच्चों हम ये भी लेट कर लेते हैं कि जो ये ओ पी लाइन है, ये लाइन एक्स एक्सिस के साथ थीटा वन एंगल बना रही है, और बच्चों ये जो ये ओ क्यू लाइन है, ओ क्यू लाइन, ठीक है, O Q line X axis के साथ थीटा टू एंगल बना रही है। तो बच्चों ये सारी कंडीशन यहां पर हम लेट कर लेंगे, ठीक है। तो बच्चों सबसे पहले हमने क्या लिखना है, गिवन इक्वेशन, गिवन इक्वेशन। तो बच्चों हमें जो गिवन इक्वेशन ये है, A X square plus two H X Y plus B Y square equal to zero, से इक्वेशन नंबर वन। अब बच्चों हमने क्या करना है कि जो जो चीजें हमने यहां पर ली है उसको हमने यहां पर लिखना है। तो बच्चों सबसे पहले हमने क्या लिया, एक लाइन ली ओ पी और बच्चों दूसरी लाइन ली ओ क्यू। तो बच्चों यहां पर हम लिखेंगे let O P and O Q be two lines, two lines in inclined, inclined at, inclined at theta 1 and theta 2 with x axis. ठीक है बच्चों, तो बच्चों यहाँ पर हमने लेट करी कि ओ पी फर्स्ट लाइन है, ओ क्यू सेकंड लाइन है, और बच्चों ये इंक्लाइन, इसका जो एंगल है वो थीटा वन है, किसका, ओ पी का थीटा वन एक्स एक्सिस के साथ, और बच्चों ओ क्यू का जो एंगल है वो थीटा टू है एक्स एक्सिस के साथ। ठीक है बच्चों, ये थीटा वन और ये थीटा टू। नाउ बच्चों जो बाइसेक्टर है उसको भी हम लेट कर लेते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम लेट करेंगे let O R, O R ये बच्चों क्या है, internal bisector, be the internal, internal and, and O S be the external, external bisectors, bisectors having inclined at theta with x axis, with x axis. तो बच्चों यहाँ पर ओ आर हमारा इंटरनल बाइसेक्टर है, O S, O R internal bisector, O S external bisector, और बच्चों इनका जो एंगल है एक्स एक्सिस के साथ वो थीटा है। ठीक है बच्चों, ओ आर का भी एंगल थीटा है और ओ एस का भी एंगल एक्स एक्सिस के साथ थीटा है। ओके, अब बच्चों हमने क्या करना है, देयरफॉर हमने इक्वेशन नंबर जो ये लाइन है हमारी ओ पी, इसकी इक्वेशन लिखनी है। अब बच्चों हमें पता है कि ये हमारी homogeneous equation है, और बच्चों homogeneous equation इन दोनों लाइन से मिलके बनी है, ओ पी और ओ क्यू। ठीक है ना, homogeneous equation इन दो लाइन से मिलके बनी है। और बच्चों जब homogeneous equation का केस होता है और homogeneous equation जिन लाइन से मिलके बनती है, तो बच्चों उन लाइन की जो जनरल इक्वेशन होती है, मतलब कि स्लोप फॉर्म होती है, वो y equal to M x होती है। तो बच्चों अगर हम, अगर हम देखें ओ पी की इक्वेशन लिखें ओ पी, तो बच्चों हम लिखेंगे यहाँ पर y equal to M one x. ठीक है बच्चों, एम वन क्या है, slope of, slope of line O P and, ठीक है बच्चों ये हमारी हो गया, देखें ये इक्वेशन नंबर वन है, और बच्चों इसको मैं क्या लूंगा इक्वेशन नंबर टू, इसको मैं क्या लूंगा equation number two, and y equal to M two x. ये बच्चों जो हमारी इक्वेशन है स्लोप फॉर्म, ये ओ क्यू की इक्वेशन है, ओ क्यू लाइन की इक्वेशन है। ठीक है बच्चों, अब बच्चों हमें पता है कि y अपॉन एक्स हमारा m के इक्वल होगा इस फॉर्म से। तो बच्चों ये क्या है, स्लोप होता है, m क्या स्लोप होता है, और बच्चों जो हमारा m होता है उसको हम tan थीटा भी कहते हैं, स्लोप को हम tan थीटा भी कहते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम y upon x equal to tan theta भी लिख सकते हैं, m की प्लेस पर हम tan थीटा भी लिख सकते हैं। तो बच्चों अगर यहाँ पर हम लिखते हैं m1, तो बच्चों ये क्या होगा, tan थीटा वन, Okay, and, and जो बच्चों हमारा एम टू होगा वो क्या होगा, tan थीटा टू। अब बच्चों जो हमने पिछली theorem में पढ़ा है कि अगर इस फॉर्म को, इस इक्वेशन को मैं m में कन्वर्ट कर लूं, मतलब क्वाड्रेटिक फॉर्म में कन्वर्ट कर लूं, तो बच्चों वहां पर हमारे पास सम ऑफ रूट्स क्या आता था, देयरफॉर सम ऑफ रूट्स बच्चों हमारा क्या होता था, m one plus m two this is equal to minus two h, बच्चों मैं यहाँ पर देख लेता हूं, डायरेक्टली मैं यहाँ पर कर रहा हूं, minus two h upon b. और बच्चों प्रोडक्ट ऑफ रूट्स हमारा क्या होता था, एंड, तो बच्चों प्रोडक्ट ऑफ रूट्स हमारा होता था m one into m two this is equal to a upon b. तो बच्चों ये sum of roots and product of roots मैंने पिछली वीडियो में की है theorem नंबर टू में, तो बच्चों आप वहां से देख सकते हो ये कैसे आया। सबसे पहले बच्चों हमने क्या करना है कि इस इक्वेशन को, जो हमारे पास homogeneous equation है, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को हमने बोथ साइड एक्स स्क्वायर से डिवाइड करना है। और बच्चों वहां पर फिर जो y अपॉन एक्स आएगा, y अपॉन एक्स हमारा m के इक्वल होता है, तो बच्चों यहाँ पर हमारे पास क्वाड्रेटिक फॉर्म बन जाएगी और हमारे पास sum of roots and product of roots की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो बच्चों इसको हम बोलेंगे से थ्री वन टू थ्री। ओके, तो बच्चों इसको हम फोर बोल लेते हैं, से फोर एंड से फाइव। ठीक है बच्चों, तो बच्चों इतना हमारा काम हो गया। मैं आपको फिर बता रहा हूं बच्चों हमने क्या किया, दो लाइंस ली, ओके, और उनका बाइसेक्टर लिया ओ आर और ओ एस। यहाँ पर लाइंस कौन सी है, ओ पी ओ क्यू, उनके बाइसेक्टर है ओ आर जो कि इंटरनल बाइसेक्टर है, और बच्चों ओ एस हमारा एक्सटर्नल बाइसेक्टर है। उसके बाद बच्चों हमने क्या किया कि हमें पता है कि ओ आर का जो इंक्लाइंड है एंगल है वो थीटा है एक्स एक्सिस के साथ, और ओ एस का भी थीटा ही होगा क्योंकि ओ आर और ओ एस एक ही चीज़ है, क्योंकि ओ आर ओ एस एक दूसरे की परछाई है। ओ पी और बच्चों ओ क्यू, इसका जो एंगल बन रहा है एक्स एक्सिस के साथ वो है थीटा वन और थीटा टू। उसके बाद बच्चों हमने क्या किया कि ओ पी की इक्वेशन लिख ली स्लोप फॉर्म, ठीक है बच्चों, और बच्चों ओ क्यू की भी हमने इक्वेशन लिख ली। उसके बाद बच्चों हमने एम वन, हमें पता है क्या होता है, टेन थीटा वन होगा, क्योंकि बच्चों एम हमारा टेन थीटा होता है, तो यहाँ पर बच्चों हमने एम वन को टेन थीटा यहाँ पर पुट कर दिया और बच्चों एम टू को हमने यहाँ पर टेन थीटा पुट कर दिया। अब बच्चों हमें पता है कि पिछली वीडियोज में हमने पढ़ा है कि अगर हम क्वाड्रेटिक फॉर्म में रूट्स को सम ऑफ रूट्स करें तो वो बच्चों minus two h upon b होता है, और अगर हम प्रोडक्ट ऑफ रूट्स करें तो ए अपॉन बी होता है। तो बच्चों हमने यहाँ तक बात कर दी है। अब बच्चों बाकी का पार्ट्स हम करते हैं आगे, तो उससे पहले आप इतना नोट कर लें। तो नाउ स्टूडेंट्स हमारे पास ये फॉर्म आ गई थी m one tan theta one, m two tan theta two and m one plus m two this is equal to minus two h upon b, m one into m two this is equal to a upon b. अब बच्चों हमने क्या करना है, देखें नाउ तो बच्चों हमने बाइसेक्टर बनाना है, ठीक है। तो बच्चों देखें हमारे पास जो एंगल है वो है पी ओ क्यू, ठीक है, ये हमारा एंगल है पी ओ क्यू। और बच्चों इसके बाइसेक्टर क्या है, देखें अगर मैं इसको दो भागों में बांटूं तो बच्चों ये क्या होगा, पी ओ आर और R O Q, P O R और आर ओ क्यू। तो बच्चों यहाँ पर मैं लिख सकता हूं कि angle P O R this is equal to angle R O Q, R O Q. तो बच्चों यहाँ पर मैंने पी ओ क्यू एंगल को दो हिस्सों में बांटा और बच्चों मैंने बताया था कि जो बाइसेक्टर होता है वो एंगल को दो इक्वल भागों में बांटता है। तो बच्चों P O R R O Q के इक्वल होगा, ठीक है। अब बच्चों पी आर को हम कैसे लिख सकते हैं, देखिए पी ओ आर, ठीक है बच्चों, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, देखें बच्चों अगर मैं एक्स ओ आर में से एक्स ओ पी निकाल दूं बाहर तो बच्चों हमारे पास क्या बचेगा, पी ओ आर। फिर बता रहा हूं, देखिए हमारे पास ये टोटल एंगल है ये वाला एक्स ओ आर, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख देता हूं एंगल एक्स ओ आर में से अगर मैं सब्ट्रैक्ट करूं एंगल एक्स ओ पी, ठीक है, तो बच्चों हमारे पास क्या आएगा, पी ओ आर। देखें इतना एंगल है हमारे पास, इतना निकाल दिया तो हमारे पास क्या बचा, पी ओ आर तो बचा, ठीक है, वो हमने लिख दिया। और बच्चों सिमिलरली आर ओ क्यू हमारे पास है, ठीक है, आर ओ क्यू, तो बच्चों इसको भी हमने इसी फॉर्म में लिखना है। देखें अगर इस सारे एंगल में से मतलब एक्स ओ क्यू में से मैं अगर इतना हिस्सा निकाल दूं एक्स ओ आर तो हमारे पास बच्चों बाकी क्या बचेगा, आर ओ क्यू। तो बच्चों मैं यहाँ पर वही करूंगा, देखें एक्स ओ क्यू में से अगर बच्चों मैं सब्ट्रैक्ट करूं एक्स ओ आर तो बच्चों हमारे पास बाकी का बचा आर ओ क्यू। तो बच्चों पी ओ आर हमारा इसके इक्वल है और पी आर ओ क्यू हमारा इसके इक्वल है। अब बच्चों मैं क्या करूँगा, देखें मैं एक्स ओ आर और एक्स ओ आर को एक साथ रख लेता हूँ तो बच्चों ये बन जाएगा हमारा एक्स ओ आर, ठीक है, ये वाला। अब बच्चों यहाँ पर है माइनस एंगल एक्स ओ आर, तो बच्चों इसको मैं इस साइड ट्रांसफर कर लेता हूँ लेफ्ट हैंड साइड में, तो बच्चों ये बन जाएगा प्लस एक्स ओ आर, ओके। अब बच्चों ये जो एक्स ओ पी है इसको मैं ट्रांसफर करूंगा राइट हैंड साइड में, तो बच्चों ये क्या बन जाएगा, माइनस एंगल एक्स ओ पी है तो बच्चों ये बन जाएगा प्लस एक्स ओ पी। और बच्चों angle X O Q already plus है तो बच्चों यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एंगल एक्स ओ क्यू। तो बच्चों देखिए X O R X O R मतलब कि एंगल एक्स ओ आर और एंगल एक्स ओ आर आपस में ऐड हो रहे हैं, तो बच्चों ये बन जाएगा two angle two angle X O R and this is equal to, तो बच्चों देखें एक्स ओ पी की वैल्यू क्या देखें, एक्स ओ पी, और बच्चों एक्स ओ पी हमारा किस, ए, जो इक्वल किसकी है, थीटा वन के इक्वल है, एक्स ओ पी हमारा थीटा वन के इक्वल है, तो बच्चों एक्स ओ पी की प्लेस पर मैं पुट कर सकता हूं थीटा वन, थीटा वन मैंने पुट कर दिया एक्स ओ पी की प्लेस पर, ठीक है। और बच्चों X O Q, X O Q जो हमारा बच्चों एंगल है वो थीटा टू है, तो बच्चों एक्स ओ क्यू की प्लेस पर मैं पुट कर सकता हूं थीटा टू, ओके, अब बच्चों हमने देखे क्या करना है, एक्स ओ आर और एक्स ओ क्यू हमारा हो गया। तो बच्चों ये जो टू है हमारा, देखिए एक्स ओ आर मैंने यहाँ लिख दिया, ये बच्चों टू को मैं ट्रांसफर करता हूँ राइट हैंड साइड में, तो बच्चों हो जाएगा नीचे डोमीटर में आ जाएगा angle X O R this is equal to theta one plus theta two upon two. ठीक है बच्चों, हमारा ये फॉर्म बन गई। तो बच्चों इसको हम मान लेते हैं वो हमारी क्वेश्चन नंबर फोर थी, वो हमारी थी फोर फाइव। ठीक है, तो बच्चों ये हमारी हो जाएगी, हमारी क्वेश्चन नंबर सिक्स हो जाएगी। और बच्चों सिमिलरली देखें, सिमिलरली, सिमिलरली अगर बच्चों मैं एंगल एक्स ओ एस निकालूं, ठीक है, ये बच्चों हमारा इंटरनल निकल गया, देखें एक्स ओ आर बच्चों क्या है हमारा एंगल थीटा है, मतलब एक्स ओ आर इसका एंगल थीटा बन रहा है, मतलब ये बाइसेक्टर का एंगल बन रहा है इंटरनल का। अगर बच्चों मैं एक्सटर्नल बाइसेक्टर का एंगल निकालूं, X O R, X O S का अगर बच्चों मैं एंगल निकालूं तो वो बच्चों क्या बना देखें, तो बच्चों देखें एक्स ओ आर, ठीक है, मतलब कि ओ आर और ओ एस में क्या डिफरेंस है। देखें बच्चों ये ओ आर है और बच्चों ये ओ एस है, तो बच्चों इनके बीच में 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। देखें ओ आर और ओ एस बेशक एक दूसरे की परछाई है, लेकिन बच्चों इनका जो origin सेम है ओ, ठीक है बच्चों, तो बच्चों इनके बीच में एंगल कितना बन रहा है 90 डिग्री का। ओ आर और ओ एस के बिटवीन जो हमारा एंगल बन रहा है वो बन रहा है 90 डिग्री, और बच्चों 90 डिग्री को हम रेडियन में क्या बोलते हैं, पाई पॉइंट टू। ठीक है, तो बच्चों हम एंगल एक्स ओ एस को ये लिख सकते हैं pi upon two plus theta one plus theta two upon two. अब बच्चों ऐसा हमने क्यों लिखा, देखें ओ आर बाइसेक्टर है इंटरनल, जो रिलेशन ओ आर का ओ पी और ओ क्यू के साथ होगा, क्योंकि ओ पी और ओ क्यू को ही बाइसेक्ट कर रहा है ओ आर, तो बच्चों ये रिलेशन था। तो बच्चों ओ एस भी बाहर से एक्सटर्नल से ओ पी और ओ क्यू को बाइसेक्ट कर रहा है, ठीक है। और बच्चों ओ आर का भी जो एंगल है वो थीटा है इंक्लाइंड, और ओ एस का भी थीटा है, तो बच्चों दोनों की वैल्यू सेम आनी चाहिए, लेकिन बस दोनों में ये फर्क है कि ओ आर की जो वैल्यू आएगी उसमें अगर हम पाई अपॉन टू ऐड कर दें, क्योंकि ओ आर और ओ एस के बीच में सिर्फ यही फर्क है कि वो दोनों के बीच में जो एंगल है वो पाई अपॉन टू है, बाकी दोनों की वैल्यू सेम है। तो बच्चों अगर हम ओ एस के केस में पाई अपॉन टू ऐड कर दे तो वैल्यू तो वही रहेगी हमारी जो एक्स ओ आर के केस में आई है। तो बस बच्चों हमने क्या किया, जब एंगल एक्स ओ एस लिखा तो हमने सिर्फ एक्स ओ आर की वैल्यू में पाई अपॉन टू ऐड कर दिया, मतलब 90 डिग्री हमने ऐड कर दिया। तो बच्चों ये हमारी बन गई इक्वेशन नंबर सेवन।
ओके, अब बच्चों जो बाकी का पार्ट है वो हम करते हैं आगे, तो उससे पहले आप इतना नोट कर लें। सो नाउ स्टूडेंट्स हमारे पास देखें एंगल एक्स ओ आर आ गया theta one plus theta two upon two, उसको हमने कहा इक्वेशन नंबर सिक्स। और बच्चों एंगल एक्स ओ एस हमारे पास आ गया pi upon two plus theta one plus theta two upon two, see equation number seven. अब बच्चों हमने देखिए क्या करना नाउ, तो बच्चों अगर हम इक्वेशन नंबर सिक्स को फॉलो करें तो बच्चों देखें एक्स ओ आर हमारा क्या है, देखें एक्स ओ आर की वैल्यू है जो एंगल बन रहा है बच्चों वो क्या है, थीटा। क्या बन रहा है, थीटा। एक्स ओ आर का जो एंगल बन रहा है एक्स एक्सिस के साथ वो है थीटा। तो बच्चों एंगल एक्स ओ आर को हम क्या लिख सकते हैं, theta. This is equal to, तो बच्चों ये हमारा वैसे ही रहेगा same, theta one plus theta two upon two. अब बच्चों यहाँ पर हम करते हैं चेंजेस, एंगल एक्स ओ एस भी बच्चों क्या है, थीटा है। तो बच्चों यहाँ पर भी इसकी प्लेस पर हम क्या लिख सकते हैं, theta. This is equal to pi upon two plus theta one plus theta two upon two. ठीक है बच्चों, अब बच्चों हमने क्या करना, देखें ये टू को हम यहाँ पर करते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो बच्चों ये हमारा बन जाएगा देखें two theta this is equal to theta one plus theta two. और बच्चों यहाँ पर भी अगर हम एलसीएम लेते हैं तो पहले ही क्या बनेगा, देखें एलसीएम लेंगे तो पहले ये बन जाएगा theta this is equal to pi plus theta one plus theta two upon two. और अगर बच्चों इस टू को देखिए, पहले हमने एलसीएम लिया, यहाँ पर भी डिनोमिनेटर में टू है, यहाँ पर भी टू है, हमने एलसीएम लिया तो ये बन गया। और अगर बच्चों इस टू को हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे जैसे हमने यहाँ पर किया है, तो बच्चों ये यही बन जाएगा। देखें क्या बनेगा, ये ये बनेगा बच्चों हमारा two theta this is equal to pi plus theta one plus theta two. ठीक है बच्चों, ये हमारा बन गया। अब बच्चों हमने क्या करना, देखिए हमने बोथ साइड टेन अप्लाई करना। देखिए अगर बच्चों इसको मैं कर दूं टेन, देखिए यहां पर मैं करता हूं implies tan two theta, tan two theta, और बच्चों यहां पर मैं लगा दूंगा tan theta one plus theta two. तो बच्चों मैंने बोथ साइड टेन अप्लाई कर दिया। ठीक है, अब बच्चों यहां पर भी मैं बोथ साइड करूंगा टेन अप्लाई। ठीक है, यहां पर भी मैं बोथ साइड करूंगा टेन अप्लाई और, ठीक है, टेन टू थीटा, और बच्चों ये सारा हमारा क्या बनेगा, ये सारा हमारा बनेगा एंगल। किसका एंगल बच्चों देखें, इसको थोड़ा सा मैं और क्लियर करता हूं, यहां मैं लगाता हूं क्लोज ब्रेसेस कि आपको थोड़ा सा डिफरेंस चले। ये देखो ये टेन है, ये हमारा बच्चों थोड़ा सा मैं यहाँ कर देता हूं, देखिए tan two theta this is equal to tan, tan pi plus tan pi plus theta one plus theta two this. Okay, अब बच्चों देखें, अब ये फॉर्म तो हमारी बन गई है, लेकिन बच्चों ये जो ये वाली फॉर्म है इसको थोड़ा सा मैं और सिंप्लीफाई करूंगा। देखें बच्चों, ये हमारा होता है कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है। यहाँ पर होता है जीरो वैल्यू, मतलब जीरो, यहाँ होता है ORIGIN, यहाँ होता है जीरो डिग्री, यहाँ होता है पाई अपॉन टू, या फिर बच्चों मैं लिखता हूँ उसको अपना 90 डिग्री, या फिर लिखता हूँ पाई, ओके ठीक है, पाई अपॉन ठीक अपना ठीक है रेडियन में, pi upon two, pi, three pi upon two, और बच्चों ऊपर होता है हमारा यहाँ पर जीरो और नीचे क्या होता है टू पाई। तो बच्चों देखिए थर्ड कोऑर्डिनेट्स में देखिए ऑल स्कूल टू कॉलेज। अब बच्चों हम बात करते हैं टेन की सिर्फ। फर्स्ट हमारे पे जो फर्स्ट हमारे पास क्वाड्रेंट है, यहाँ पर बच्चों जितने भी हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं sine, cos, secant, cosecant, tan सब पॉजिटिव होते हैं। सेकंड क्वाड्रेंट बच्चों ओनली साइन और उसका रेसिप्रोकल कोसीकेंट हमारे पॉजिटिव होते हैं। थर्ड में हमारा टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं और बच्चों फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस और सीकेंट हमारे पॉजिटिव होते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम, हमने बात करनी है टेन की, ठीक है। तो बच्चों, तो बच्चों देखें tan pi plus theta one plus theta two, मतलब बच्चों एंगल में हम पाई ऐड कर रहे हैं, मतलब पाई में ये जो पाई हमारा है, पाई किधर है, इधर आ रहा है, और अगर बच्चों इसको इसमें हम कुछ ऐड करते हैं तो बच्चों ये कहाँ जा, देखें यहाँ पर पाई है, अगर इसमें हमने कुछ एंगल ऐड किया तो बच्चों ये कहाँ जाएगा, ये थर्ड क्वाड्रेंट में जाएगा। ओके, ये किसमें जाएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में जाएगा। और बच्चों थर्ड क्वाड्रेंट में टेन होता है पॉजिटिव, तो बच्चों ये वैल्यू हमारी क्या बन जाए, देखें ये वैल्यू बच्चों हमारी बन जाएगी, ये बनेगी tan two theta, this is equal to, तो बच्चों पाई है, इसका फंडा यहाँ खत्म हो गया। और बच्चों ये जो हमारी एक्स एक्सिस होती है यहाँ पर वैल्यू चेंज नहीं होती, मतलब टेन कोड में चेंज नहीं होगा, टेन टेन ही रहेगा। अगर बच्चों हमारे पास पाई अपॉइंट टू होता, जैसे बच्चों हमने पढ़ा है छोटी क्लासेस में कि sine pi upon two plus theta, तो बच्चों ये होता था कोस थीटा, ठीक है, ये होता था कोस थीटा। तो बच्चों जो हमारा कोस थीटा क्यों आया यहाँ पर देखिए, मैं ये बात आपको यहाँ पर क्लियर कर रहा हूँ, यहाँ बना कोस थीटा। तो बच्चों देखें क्योंकि पाई अपॉइंट टू है हमारा 90 डिग्री, अगर बच्चों पाई अपॉइंट टू और थ्री पाई अपॉइंट टू यहाँ पर हो तो बच्चों साइन जो होता है वो कोस में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब वैल्यू चेंज होती है। अगर बच्चों हमारे पास एक्स एक्सिस का कोई क्वांटिटी हो, वाई मतलब जीरो हो, पाई हो, टू पाई हो, तो बच्चों वैल्यू हमारी चेंज नहीं होती, मतलब टेन टेन ही रहेगा। तो बच्चों पाई हमें, हमें क्या बताता है कि वैल्यू पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो बच्चों ये पाई आ गया, पाई में हमने ऐड किया कुछ angle theta one plus theta two, तो बच्चों ये थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में टेन होता है पॉजिटिव, तो बच्चों ये हमारा क्या बन जाएगा, tan theta one plus theta two. ठीक है बच्चों, यहाँ पर बच्चों पाई से हमारी अब कोई मतलब, मतलब नहीं रहा, क्योंकि अगर हमने इसको ऐसे लिख दिया, हमने ये डायग्राम बना के, तो ये और ये सेम है, ये दोनों इक्वल है। ठीक है बच्चों, pi plus theta one plus theta two हमारा इक्वल होता है tan theta one plus theta two के। ओके बच्चों, पाई से हमारे क्या मुराद है कि पाई सिर्फ हमें बताता है कि हमारे साइन क्या है, पॉजिटिव या नेगेटिव। ओके, तो बच्चों इसको मैं रब कर देता हूँ। तो बच्चों देखें हमारे पास यहाँ पर दो वैल्यूज आई हैं, tan two theta, tan theta one plus theta two और tan two theta, tan theta one plus theta two. मतलब कि बच्चों ये है हमारा इंटरनल बाइसेक्टर की फॉर्म और बच्चों ये है एक्सटर्नल बाइसेक्टर की फॉर्म। तो बच्चों दोनों सेम है। अब बच्चों अगर दोनों सेम है तो अगर इसमें से किसी एक को हम उठा लेते हैं, उसको सोल्व करते हैं, तो बच्चों दोनों की वैल्यू आ जाएगी। तो बच्चों इसमें से हम कॉमन किसी एक को उठा लेते हैं, सोल्व करते हैं, तो हमारे पास ओ आर और ओ एस दोनों बाइसेक्टर की वैल्यूज आ जाएंगी। वो बच्चों हम करते हैं आगे, उससे पहले आप इतना नोट कर लें। सो नाउ स्टूडेंट्स हमारे पास ये वैल्यू आ गई थी tan two theta, this is equal to tan theta one plus theta two. तो बच्चों हमने उन दो वैल्यूज में से एक कॉमन वैल्यू यहाँ पर पिक कर ली है। अब बच्चों इसको हम सॉल्व करेंगे। तो बच्चों tan टू थीटा ये बन रहा है हमारा ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला, और बच्चों ये होता है two tan theta upon one minus tan square theta के इक्वल। ठीक है बच्चों, ये ट्रिग्नोमेट्री का हमारा फॉर्मूला है, आप चेक कर लेना। ठीक है, ये हमारा tan टू थीटा इसके इक्वल ही होता है, two tan theta upon one minus tan square theta. Okay, अब बच्चों tan theta one plus theta two, तो बच्चों यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला, और बच्चों वो हमारा इक्वल होता है tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B. तो बच्चों यही फॉर्मूला हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। ये बन जाएगा बच्चों tan theta one plus tan theta two upon one minus tan theta one into tan theta two. अब बच्चों हमने आगे क्या करना है कि हमने tan थीटा वन और थीटा टू की वैल्यू पुट करनी है। तो बच्चों tan थीटा वन हमारा क्या है एम वन और tan थीटा टू हमारा क्या है एम टू। तो बच्चों ये वैल्यू हम यहाँ पुट कर देंगे। लेफ्ट हैंड साइड बच्चों अभी हम चेंज नहीं करेंगे, इसको हम एज इट इज यहाँ पर रखेंगे। Tan theta one, I am sorry, tan theta, tan theta two tan theta upon one minus tan square theta, this is equal to, तो बच्चों ये क्या बन जाएगा tan theta one M one tan theta two plus M two upon one minus one minus tan theta one M one multiply tan theta two into M two. ठीक है बच्चों, इसके बाद बच्चों यहाँ पर हमने वैल्यूज पुट करनी है। तो बच्चों फिर हम दोबारा लिखेंगे two tan theta upon one minus tan square theta. तो बच्चों देखें M one plus M two हमारा क्या है, देखें M one plus M two है minus two H upon B. तो बच्चों यहाँ पर हम लिख लेते हैं minus two H upon B upon, और बच्चों यहाँ पर है one minus M one into M two, बच्चों हमारा क्या है ए अपॉन बी।
तो बच्चों ये जो माइनस है नीचे वाला, इसको अगर मैं नीचे ले जाऊँ तो बच्चों ये क्या बन जाएगा, देखें ये बन जाएगा टू एच अपॉन बी। और बच्चों ये, ये अगर माइनस में नीचे मल्टीप्लाई कर दूं, ऊपर माइनस है न्यूमिनेटर में, अगर इसको मैं नीचे ले जाऊं और माइनस मल्टीप्लाई कर दूं तो बच्चों ये बन जाएगा, यहाँ पर है one minus A upon B, तो बच्चों ये हो जाएगा A upon B minus one. ठीक है, इस माइनस को मैंने अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, वन बन गया माइनस का और ए अपॉन बी हमारा बन गया प्लस का। अब बच्चों हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तो बच्चों ऊपर तो यही रहेगा टू एच अपॉन बी, और बच्चों नीचे क्या बन जाएगा, देखें यहाँ हम लेंगे LCM A upon B minus one, तो बच्चों ये हमारा बन जाएगा A minus B upon B, और बच्चों बी से हमारा बी कैंसिल हो गया। और बच्चों यहाँ पर हमारा क्या बन गया, देखें यहाँ बन गया टू एच ऊपर न्यूमिनेटर में, और बच्चों नीचे क्या बन गया ए माइनस बी। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पर हमारे पास वैल्यू क्या है, देखें इसको बच्चों मैं रब कर देता हूँ, ये फॉर्मूला हमारा लिखा है। तो बच्चों यहाँ से हमारे पास आ गया कि जो टू टेन थीटा है हमारा बच्चों, two tan theta upon one minus tan square theta, वो बच्चों हमारा किसके इक्वल आ गया, two h, two h A minus B. ठीक है, और बच्चों हम चाहें तो यहाँ पर टू से यहाँ पर टू कैंसिल भी कर सकते हैं। तो बच्चों इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए इसको हम लिख सकते हैं क्या, tan theta upon one minus tan square theta, this is equal to h upon A minus B. ठीक है बच्चों, ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड था, टू से टू कैंसिल हो गया, h upon A minus B. तो बच्चों ये हमारी फॉर्म बन गई। तो बच्चों इसको हम आगे भी सॉल्व करते हैं, क्योंकि हमने इस फॉर्म को इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, एक्स और वाई की फॉर्म में। तो वो बच्चों हम करते हैं आगे, उससे पहले आप इतना नोट कर लें। सो नाउ स्टूडेंट्स हमारे पास ये फॉर्म बन गई थी हमारी tan theta upon one minus tan square theta, this is equal to h upon A minus B. और बच्चों हमें पता है कि ये हमारी homogeneous equation है, और बच्चों homogeneous equation में जो ये इक्वेशन होमोजीनियस होती है वो जिन लाइन की इक्वेशन से बनती है उनकी जो जनरल फॉर्म होती है वो, वो होती है y equal to m x. और बच्चों अगर इसको मैं थोड़ा अरेंज करूं तो बच्चों ये बन जाएगा y equal to y upon x, this is equal to m। और बच्चों m क्या हमारा होता है, स्लोप। और बच्चों जो हमारा स्लोप होता है m, वो tan थीटा के इक्वल भी होता है। तो बच्चों यहाँ पर m की प्लेस पर हम लिख, लिख सकते हैं tan थीटा, मतलब कि बच्चों tan थीटा हमारा y अपॉन एक्स के इक्वल होता है। तो बच्चों यही y अपॉन जो x है, तो बच्चों यहाँ पर हम लिखेंगे we know, we know tan theta this is equal to y upon x and put in this equation. तो बच्चों ये क्या बन जाए, देखिए इस इक्वेशन में हमने tan थीटा की प्लेस पर क्या पुट करना है, y अपॉन एक्स। तो बच्चों इसको हम कोई नाम दे लेते हैं, मान लेते हैं हमने सात इक्वेशन पीछे वाली थी, ये एट इक्वेशन हो गई, आठ हो गई। और बच्चों हम कर देंगे put in eight, put in equation eight. तो बच्चों ये फॉर्म हमारी क्या बन जाए, देखें tan थीटा यहाँ पर, तो बच्चों यहाँ पर हम पुट करेंगे y upon x upon one minus, अब बच्चों यहाँ पर है tan स्क्वायर थीटा, तो बच्चों क्या बन जाएगा y square upon x square, this is equal to h upon A minus B. अब बच्चों इसको हम आगे सॉल्व करेंगे, तो बच्चों यहाँ करते हैं, देखें या फिर बच्चों हम यहाँ करते हैं, ठीक है, और लिखेंगे। अब बच्चों यहाँ पर तो ऊपर तो वाई अपॉन एक्स ही रहेगा और बच्चों नीचे हम लेंगे एलसीएम, तो बच्चों बन जाएगा x square minus y square, यहाँ पर है ना one minus y square upon x square, x square यहाँ जाएगा, बन जाएगा x square minus y square upon नीचे क्या जाएगा x square, this is equal to h upon a minus b. अब बच्चों इसको हम फर्दर सॉल्व करते हैं, तो बच्चों इसको मैं रब कर देता हूँ, ठीक है। तो बच्चों ये हमारा क्या बना देखें, ये बच्चों हमारा बनेगा, देखें वाई अपॉन एक्स हमारा वाई अपॉन एक्स रहेगा। और बच्चों इसको मैं ऊपर ले जाता हूँ तो बच्चों बन जाएगा x square upon x square minus y square, ठीक है बच्चों। ये हमारे डिनोमिनेटर में ये था x square minus y square upon x square, तो बच्चों इसको मैं जब मल्टीप्लाई में लेके जाऊंगा तो बच्चों ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, एक्स स्क्वायर ऊपर आ जाएगा, x square minus y square नीचे आ जाएगा, ठीक है, डिनोमिनेटर में। तो बच्चों ये हम लिखेंगे h upon a minus b. अब बच्चों यहाँ पर एक्स स्क्वायर से एक एक्स से एक एक्स अपना कैंसिल हो गया, तो बच्चों ऊपर क्या रह गया एक्स वाई, तो बच्चों बाकी पार्ट मैं यहाँ लिखता हूँ एक्स वाई और डाल के, और बच्चों नीचे क्या रह गया x square minus y square, ठीक है, this is equal to h upon a minus b. अब बच्चों हमने क्या बनाना था, x square minus y square upon a minus b x y upon h. तो बच्चों इसको थोड़ा अरेंज कर लेते हैं हम, देखें यहाँ पर बच्चों हमारे पास है, देखें मैं इन दोनों को आपस में इंटरचेंज कर लेता हूँ, एच को यहाँ लिख देता हूँ, x square minus y square को यहाँ लिख देता हूँ। तो बच्चों ये हमारा क्या बन जाएगा, देखें ये बन जाएगा x square minus y square, ठीक है, यहाँ जाएगा तो बच्चों नीचे क्या आएगा a minus b and this is equal to, और बच्चों एच यहाँ नीचे जाएगा तो बच्चों यहाँ पर है एक्स वाई अपॉन एच बन जाएगा, क्योंकि बच्चों हमने यही जो फॉर्म है वो प्रूव करनी थी, तो बच्चों वो हमने कर लिया, x square minus y square upon a minus b, x square minus y square upon a minus b और x y equal to h, x y upon h, ठीक है बच्चों। तो बच्चों यही फॉर्म हमने यहाँ पर बना ली है। सो स्टूडेंट आई होप कि आपको theorem नंबर थ्री समझ आई होगी, और अगर आपको इस वीडियो से कुछ बेनिफिट हुआ हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much, bye, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।
Please subscribe my channel. Thank you.